Netflix को हम सब ऐसे जानते हैं जैसे वो एक स्ट्रीमिंग जाइंट है और वाकई है, लेकिन इसकी हिस्ट्री ऐसी नहीं है। हिस्टोरिकली ये लोग सीडीज़ डिलीवर करते थे। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं जो रेड एनवेलप है ना, ये इनकी पहचान थी, ये लोग डिलीवर करते थे, शिप करते थे सीडीज़। और बाकायदा अभी इन्होंने अपनी वेबसाइट पे अपनी जून 2005 की एक तस्वीर भी लगाई है जिसमें आप देख सकते हैं कि 17.99 dollar per month for unlimited CDs और उसमें नो लेट फीस, आप बेशक लेट लेट सबमिट भी कराएं पेमेंट तो नो लेट फीस और फ्री शिपिंग। और इनका दावा ये है कि आज तक ये जो सीडीज़ इन्होंने डिलीवर की ना, 40 मिलियन सब्सक्राइबर इनको सीडीज़ के मिले हुए हैं। और अगर मैं नंबर ऑफ सीडीज़ की बात करूं तो 5.2 बिलियन सीडीज़ इन्होंने आज तक डिलीवर की है। 2007 में इन्होंने अपनी स्ट्रीमिंग सर्विस लॉन्च की, लेकिन 2007 में प्योर online कोई सब्सक्रिप्शन नहीं ले सकता था, यानी 2007 में ये online और ये physical CDs mix लेनी होती थी। 2010 तक 2010 तक ये था और 2010 के बाद इन्होंने फिर प्योर online को लॉन्च किया। अच्छा, यहाँ ये भी याद रहे कि जो इन्होंने स्ट्रीमिंग सर्विस लॉन्च की थी ना, तो उस दौर में सारी बदमाशी केबल सर्विस वालों की थी। आपको याद होगा हम लोग जब छोटे थे तो रात आठ बजे सब जमा होकर ड्रामा देखते थे, वो उसी टाइम पे आता था। लेकिन इसने अपना जो रिकॉर्डेड लेक्चर्स वाला गेम खेली ना, यानी ऑन डिमांड, तो उसने केबल इंडस्ट्री के आधे से ज़्यादा सब्सक्राइबर अपने पास खींच ली। एक बहुत बड़ा इसका पॉइंट था। अच्छा, यहाँ तक के पिछले साल 2022 की मैं बात कर रहा हूँ, यानी अभी लास्ट ईयर की बात कर रहा हूँ, इन्होंने सीडीज़ का काम आज तक चल रहा है, आज तक चल रहा है, तो 145 पॉइंट कुछ सेवन मिलियन डॉलर्स का इन्होंने रेवेन्यू सीडीज़ डिलीवर करके कमाया है, जो कि 2021 के सामने 20 परसेंट कम हो गया था, कम हो गया था, लेकिन यानी अभी तक इन्होंने मिलियंस ऑफ डॉलर्स इससे बना रहे हैं। ये अलग बात है कि Netflix खुद बिलियंस ऑफ डॉलर्स की कंपनी है, इसके स्ट्रीमिंग रेवेन्यू के सामने ये इतना सी चीज़ है, लेकिन आज तक ये मौजूद है। अच्छा, इनके बारे में ये है कि 2019 तक इन्होंने अपने सब्सक्राइबर सीडीज़ वाले भी रिपोर्ट करते थे अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, और 2019 के बाद उन्होंने वो रिपोर्ट करना बंद कर दिया क्योंकि वो शायद 2 मिलियन सब्सक्राइबर रह गए थे। अच्छा, यहाँ पर एक बात बड़ी अजीब है कि हम सोचें तो कि there is always an old school, यानी आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि 2022 तक इन्होंने 145 मिलियन डॉलर सीडीज रेंटल से कमाए, जबकि इंटरनेट का इतना हाई इतना हाई टेक्नोलॉजी का दौर है। तो याद रहे कि एक ओल्ड स्कूल हमेशा रहेगी। अच्छा, 2019 तक इनके पास 2 मिलियन सब्सक्राइबर थे, ये भी मैंने बताया। तो एक ओल्ड स्कूल हमेशा दुनिया में रहती है, चाहे जितनी भी टेक्नोलॉजी आ जाए। मैं आपको कुछ मिसालें देता हूँ। इलेक्ट्रिकल कार आ गई है और अब चल भी रही है, यूएस में तो बहुत है, लेकिन आज भी मैं ऐसे लोगों से मिलता हूँ और ऐसे स्टेट्स हैं जिनकी मेंटेलिटी ये है कि हमें गाड़ी में आवाज़ चाहिए ज़ोरदार, तो उनको ओल्ड स्कूल से मज़ा आता है। इसी तरह यहाँ यूएस में तो बैंकिंग सिस्टम इतना स्ट्रांग है कि आप अपने चेक को यूँ स्कैन करो और यूँ online सबमिट कर दो। लेकिन ऐसे बहुत सारे लोगों से मैं मिलता हूँ जो फिजिकली जाते हैं, बैंक की बाहर की मशीन भी यूज़ नहीं करते, अंदर जाके फिजिकली साइन करके वो डिपॉजिट करते हैं। ऐसा ओल्ड स्कूल भी मौजूद है। इसी तरह Online classes, physical classes, मैं मानता हूँ, मैं खुद online is 90 percent now, 95 percent now, हर तरफ online है। लेकिन एक छोटी क्लास ऐसी हमेशा ओल्ड स्कूल की रहेगी जो physical, जो जिनको physical क्लास से ही मजा आता है, वही उनकी, उनका माइंड सेट ही ऐसा है कि भाई हमें physical करना है। इसी तरह यूनाइटेड स्टेट्स में एक बहुत बड़ा इशू है, यहाँ की बहुत सारी इंश्योरेंस इंडस्ट्रीज और कितनी क्लेम इंडस्ट्रीज फैक्स पे चलती है। मैं देखता हूँ लोग इतने इतने फैक्स के पेपर्स ला के उस पर, जबकि ईमेल और WhatsApp और क्या क्या नहीं आ गया, यानी पेपरलेस काम हो सकता है, फिर भी वो पेपर पे चलता है। तो there is always an old school जिसको हर हाल में उसी उसी लेवल पे लेके चलना है। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपके माइंड में ऐसी कोई एग्जांपल है तो आप शेयर करें। अच्छा, last and the most important information कि Netflix के CEO ने ये अनाउंस किया है कि इस साल ये 2023 का जो 29 सितंबर होगा ना, अब से ये अपना ये काम डिसकंटिन्यू कर देंगे। ये वाली जो सीडी सर्विस है ये डिसकंटिन्यू हो जाएगी और 29 सितंबर को उन्होंने वो डेट अनाउंस की है कि आखिरी सीडी डिलीवर होगी। तो उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।